श्रीमत भागवद गीता कीता सार हिंदी में क्यों व्यार्थ की चिंता करते हो? किस से व्यार्थ डरते हो? कौन तुम्हे मार सकता है? आत्मा ना पैदा होती है, ना मरती है जो हुआ, अच्छा हुआ जो हो रहा है, वह भी अच्छा हो रहा है जो होगा, वह भी अच्छा ही होगा तुम भूत का पश्चताप ना करो भविश्या की चिंता ना करो वर्तवान चल रहा है तुम्हारा क्या गया, जो तुम रोते हो? तुम क्या लाए थे, जो तुमने खो दिया? तुमने क्या पैदा किया, जो नाश हो गया? खाली हाथ आए और खाली हाथ चली, जो आज तुम्हारा है, कल किसी और का था, परसो किसी और का होगा, तुम इसे अपना समझ कर मगन हो रहे हो, बस यही प्रसनता तुम्हारे दुखों का कारण है. परिवर्तन संसार का नियम है, जिसे तुम रित्यू समझते हो, वही तो जीवन है, एक शन में तुम करोडों के स्वामी बन जाते हो, दूसरे ही शन में तुम दरिद्र हो जाते हो, मेरा तेरा छोटा बड़ा, अपना पराया, मन से मिटा दू, फिर सब तुम्हारा है, तुम स चरीर के हो, ये अगनी, जल, वायू, पृत्वी और आकास से बना है, और इसी में मिल जाएगा, परन्तु आत्मा स्थिर है, फिर तुम क्या हो, तुम अपने आपको भगवान को अरप्रद करो, ये सबसे उत्तम सहारा है, जो इसके सहारी हो जाता है, वैभाय, चिंता, शो जीवन मुक्त का अनंदन अनुभव करेगा, ओम तच्छत